दोस्तों आप सभी को राम राम। देखिएगा stock market totally oversold category में आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि आपको पता है कि आज क्या हुआ है और ये तब तक ओवरसोल्ड कैटेगरी में रहेगा तब तक उतना बड़ा मोमेंटम आपको नहीं देखने को मिलेगा जब तक देखिएगा अगर क्लियर तरीके से मोदी जी यहाँ पे शपथ नहीं ले लेते। तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा आपके लिए अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी है अगर आप छः महीने देख रहे हैं या तीन महीने देख रहे हैं यहाँ से, क्योंकि आपको पता है कि चाहे कितना भी बड़ा फॉल हो, कितना भी क्लियरिटी के साथ देखेगा मार्केट ने नकारा हो जो रिजल्ट आए हैं, लेकिन ये सब जानते हैं कि अगर तीन महीने मोदी सरकार बनने के बाद तीन महीने बीत जाएंगे तो उसके बाद क्लियरिटी के साथ stock market में तेजी देखने को मिलेगी। और ये जितना भी देखेगा आपको जो मोमेंटम है, जो डाउन ट्रेंड है, उसका भी देखेगा भरपाई होते हुए देखने को मिलेगी। तो आपको अगर कहीं इन्वेस्ट करना है तो ब्लू चिप स्टॉक्स, केवल ब्लू चिप स्टॉक्स में ही इन्वेस्ट करना है, ये आपको दिमाग में रखना है। बाकी कल का माहौल केवल इस बात पे निर्भर करेगा कि सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्री और H D F C bank ये क्या करने वाले हैं। अगर ये थम जाते हैं, इनकी गिरावट थम जाती है, तो ये एक बहुत बहुत पॉजिटिव साइन होगा stock market के लिए। तो आपके लिए देखिएगा ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है कि कल रिलायंस कैसा खुल रहा है और H D F C bank कैसा खुल रहा है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग अपडेट होगी। और फिर अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे इसके साथ जो अदर बैंक है, आई सी आई सी आई बैंक और जितने भी देखिएगा पी एस यू बैंक है जो आज एकदम धड़ाम हो गए, मतलब एकदम वन वे फॉल देखने को मिला है, उनका क्या असर पड़ेगा ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर ये फ्लैट भी ओपन होते हैं तो ये बहुत बहुत पॉजिटिव अपडेट मानी जाएगी। तो इसलिए P S U bank index को आपको क्लियरिटी के साथ देखना है और आपको देखना है रिलायंस और H D F C bank. अगर ये फ्लैट भी ओपन हो जाते हैं तब भी आप समझ लीजिएगा थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल सकती है। अदरवाइज अगर आप देखेंगे अगर इनमें कोई भी परिवर्तन नहीं आया, ये टॉप बैंक्स हैं, इनमें कोई भी परिवर्तन नहीं आया, जैसा कि देखिएगा अभी तक की पोजीशन है गिफ्ट निफ्टी की, तो गिफ्ट निफ्टी में अगर आप देखेंगे तो अभी वहीं पर गिफ्ट निफ्टी देखने को मिल रहा है जहां पहले छोड़ के गए हैं निफ्टी को। तो आपको पता है कि अगर यहीं पर गिफ्ट निफ्टी खुलता है या फिर यहां से भी थोड़ा सा नीचे खुलता है तो डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट निफ्टी में और गैप देखने को मिल सकता है। उसके बाद की चाल केवल केवल देखिएगा पी एस यू बैंक इंडेक्स और आपका देखिएगा H D F C bank और रिलायंस इंडस्ट्री डिसाइड करेगा। तो ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट होगी, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे तो टोटली टोटली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लैरिटी के साथ देख सकते हैं, गोल्ड देख सकते हैं, सिल्वर देख सकते हैं आप, क्लैरिटी के साथ पूरा का पूरा कॉपर देख सकते हैं। जितने भी कमोडिटी हैं वो देखिएगा, एकदम देखिए बिल्कुल सेवेंटी टू डॉलर पे अगर आपको क्रूड ऑयल देखने को मिल रहा है तो इससे अच्छी बात नहीं हो सकती, क्योंकि आप समझ सकते हैं विनफॉल टैक्सेस के काफ़ी तेज़ी से घट जाएंगे और इसके बाद महंगाई पे बहुत असर पड़ेगा। और आपको भी पता है दो दिन में मॉनेटरी पॉलिसी का भी इम्पैक्ट है तो उसका भी असर पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें देखिएगा stock market पे असर करेंगी। एग्जैक्टली देखिएगा, बस आपको ये देखना है कि गिफ्ट निफ्टी अगर सौ पॉइंट नीचे से खुल रहा है और उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्री और H D F C bank normal हो जाते हैं तो फिर आपको एक शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है थोड़ी बहुत। तो इसमें आपको टोटली फोकस करना है गिफ्ट निफ्टी पे और प्रधानमंत्री जी क्या बोलेंगे इस पे, तो फोकस करिएगा। राम राम।